हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं रेलवे सेक्टर से जुड़े हुए तीन दमदार कंपनियों के बारे में जो आज बड़ी गिरावट दिखा रहे हैं। इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन चार परसेंट का डिक्लाइन है, Rail Vikas Nigam में भी चार परसेंट का डिक्लाइन है और इरकॉन में पाँच परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। मॉर्निंग में हालांकि ये जो गिरावट थी वो और भी ज़्यादा बड़ी गिरावट थी, लेकिन अभी देखा जाए तो फिर भी चार परसेंट का डिक्लाइन है। सबसे बड़ी वजह जो अभी इसराइल में हो रहा है वही है, बातचीत करेंगे उसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन अगर हम देखेंगे तो सेवेंटी वन रुपीज़ का ये शेयर है। आज मॉर्निंग में ना ये बड़ी गिरावट दिखाकर सत्तर रुपये पचास पैसे तक गया था। बाद में तेज़ी भी आई, यहाँ पर seventy two point seventy five पे गया, लेकिन वापस से अभी ये गिर रहा है और देखा जाए तो करेक्शंस यहाँ पर बन रहे हैं। और सिर्फ यहीं पर नहीं, Rail Vikas Nigam में भी कुछ ऐसा ही चार्ट पैटर्न देखने को मिला। मॉर्निंग में ये भी काफ़ी हद तक गिरा था, वापस कोशिश करी, अटेम्प्ट करा, वापस ये गिर रहा है। इरकॉन में भी सेम चीज़ हुई यहाँ पर। और देखिए रेलवे सेक्टर क्यों इससे प्रभावित हुआ, तो अगर हम बात करने जाए तो भैया इरकॉन में गिरावट है, RVNL में गिरावट है, IRFC में गिरावट है। रीज़न है भैया इसराइल और हमास का जो वॉर चल रहा है वही यहाँ पर सबसे बड़ा रीज़न है। और यहाँ पर खबर कुछ इस तरीके से है कि ये वॉर के चलते जो Iran backed militant group Hamas ने जो जिस तरीके से फियर रेज करा है, जिससे जो कॉरिडोर प्रोजेक्ट है ना, मिडल ईस्ट यूरोप के इकोनॉमिक कॉरिडोर प्रोजेक्ट थे, across border ship to rail transit जो नेटवर्क होने वाला था वो टेक ऑफ। तो यहाँ पर वही है कि अभी इन सब चीज़ों के चलते वो प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं डिले हो जाएंगे। The project was suppose to pass through Saudi Arabia and Israel, ठीक है, but Saudi's voicing support for Hamas may hurt any peace talk between, क्योंकि अभी अगर आप देखो तो सऊदी जो है वो हमास को सपोर्ट कर रहा है और ये जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट था ना वो पास होने वाला था सऊदी अरेबिया, लेकिन इसराइल के थ्रू होने वाला था। तो जाहिर सी बात है अब वहाँ पे टेंशन चलेगा, तो इनके जो प्रोजेक्ट, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर ये रेलवे प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट हो जाता तो इंडियन रेलवे कंपनियों का ही फायदा था, और जिसके चलते तेज़ी भी हमने देखी थी जब ये प्रोजेक्ट अनाउंस हुए थे ना, तब हमने तेज़ी देखी थी यहाँ पर। लेकिन अभी डिक्लाइन है, इरकॉन में डिक्लाइन है, IRFC में डिक्लाइन है, इवन अगर हम बात करने जाए तो टीटागढ़ रेल सिस्टम में भी डिक्लाइन देखने को मिल रहा है आज के दिन में। और अगर आप देखो तो India, the UAE, Saudi Arabia and Israel were among the countries in need to greater infrastructure, analyst noted as Middle Eastern nations look to evolve beyond oil based in economy. क्योंकि देखो अभी अगर मिडिल ईस्ट की बात करें तो वो ऑयल के ऊपर उनकी डिपेंडेंसी ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं वो और भी ज़्यादा चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहे हैं ताकि वो अपनी चीज़ों को सस्टेन कर पाए, ताकि अगर ऑयल ख़त्म भी हो तो दिक्कत ना हो, हो उन्हें। लेकिन अभी ये जो वॉर सिचुएशन है तो जाहिर सी बात है ये जो कॉरिडोर प्रोजेक्ट होने वाले थे ये कहीं ना कहीं या तो स्क्रैप हो सकते हैं, मतलब बर्बाद हो सकते हैं, या फिर बंद हो सकते हैं, या फिर ये कह लो कि भैया शॉर्ट टर्म मतलब लंबे समय के लिए इसके ऊपर पॉज लग सकता है।
और ये ही वजह है कि जिसके चलते ये एक्सपेक्टेड था, क्योंकि देखो तेज़ी जो आई थी उसकी एक वजह ये भी थी कि ये जो कॉरिडोर प्रोजेक्ट होने वाले थे, ये भी एक वजह थी जो मिडल ईस्ट यूरोप के जो कॉरिडोर प्रोजेक्ट थे उसके चलते तेज़ी बनी थी यहाँ पर, लेकिन अभी उसके ऊपर थोड़ी सी टेंशन बढ़ सकती है और यही वजह है कि आज गिरावट है। और अगर IRFC के बारे में देखें तो यार ये एक महीने में कुछ ज़्यादा ही गिरा है, पचासी रुपये से लगातार गिर रहा है IRFC का शेयर। लेकिन हाँ, एक साल में पैसा खूब बनाकर दिया है, ढाई सौ परसेंट का ग्रोथ भी है। ये शेयर इक्कीस रुपये का था, बीस इक्कीस रुपये का शेयर था, बड़ी तेज़ी बनी, कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट किया, गिरावट भी आई, तेज़ी बनी। और अभी अगर आप देखो तो बहुत बड़ी तेज़ी यहाँ पर जुलाई महीने से, मतलब अगस्त महीने से कह लो कि देखने को मिल रही थी यहाँ पर। और डेफिनेटली अभी करेक्शंस है, और ये मैं पहले भी कह चुका हूँ कि देखो करेक्शन एक्सपेक्टेड है यहाँ पर। और जहाँ तक का लेवल मुझे पसंद है यहाँ पर बाय ऑन डिप्स के जो लेवल है IRFC को लेकर, तो मैं कहूँगा कि साठ से पैंसठ का लेवल मुझे अच्छा लगता है। अगर आपके पास है तो रखे रहो। देखो चीज़ें जो भी हुई है वो टेम्पररी है, लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली ग्रोथ मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इन कंपनियों में। और जो सबसे बड़ी बात है यहाँ पर वो ये है कि गवर्नमेंट का इंटरेस्ट, देखो गवर्नमेंट के इंटरेस्ट में है कई सारे प्रोजेक्ट डेफिनेटली इंडिया में भी हो रहा है, ऐसा नहीं कि भैया बस उन्हीं के ऊपर डिपेंडेंसी थी हमारी। कई सारे प्रोजेक्ट जो है, इवन जो तेज़ी भी आई है वो इंडियन प्रोजेक्ट के चलते ही यहाँ पर बहुत बड़ी तेज़ी भी हमने यहाँ पर देखी हुई है। अगर आप देखोगे तो गवर्नमेंट की जो यहाँ पर होल्डिंग है वो ऑलमोस्ट 86% की है, और गवर्नमेंट प्रिपरेशन कर रहा है यहाँ पर अपनी होल्डिंग को कम करने का, क्योंकि देखो इन्होंने शेयर्स बेचे, इरकॉन में बेचे, RVNL में शेयर्स बेचे गवर्नमेंट ने, और 75% पर लेकर अपनी होल्डिंग थोड़ी बहुत। अब यहाँ पर भी चांसेस है कि बहुत जल्दी ये भी होगा, लेकिन वो तब होगा जब शेयर में दोबारा से तेज़ी आएगी और डेफिनेटली गवर्नमेंट कुछ बड़े प्रोजेक्ट अनाउंस करेगी इसको लेकर, जिसके चलते मार्केट दोबारा भागेगा, पहिया वापस घूमेगा, तेज़ी वापस आएगी और वापस गवर्नमेंट अपने शेयर बेचेगी जब भी वापस पचासी रुपये के ऊपर निकलेगा, और ये होगा यहाँ पर। हालांकि अभी थोड़ा सा प्रेशर वाला माहौल है, थोड़ी सी पैनिक सिचुएशन मैं नहीं कहूँगा यहाँ पर, लेकिन थोड़ा सा प्रेशर वाला माहौल है और ऐसे में खरीदारी के जो मौके हैं वो मुझे लगता है कि साठ और पैंसठ रुपए के बीच में इनिशियल बाइंग, अगेन एक साथ नहीं खरीदना चाहिए, धीरे धीरे ऐड करना चाहिए। इनिशियल बाइंग के जो मौके हैं वो साठ से पैंसठ रुपए के आसपास बन सकते हैं, तो नज़र रखिए इसके ऊपर। इसके अलावा Rail Vikas Nigam को लेकर बात करूँ तो वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ का शेयर है, इसने भी गिरावट दिखाई है और पिछले एक महीने में देखो तो ये एक सौ नब्बे रुपये से गिरकर नीचे आया है, ठीक है। इससे पहले भी ये एक सौ पचपन रुपये के करीब गया था, लेकिन वहाँ से बाउंस बैक आ गया था, वापस गिर रहा है। दोबारा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक सौ चालीस एक सौ पचास रुपये का रेंज यहाँ पर। और बाय ऑन डिप्स के जो मौके हैं यहाँ पर वो डेफिनेटली बन सकते हैं एक सौ चालीस एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास। अगेन बाय ऑन डिप्स का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ आप वहीं पे खरीद लो या फिर उसके बाद एक दो रुपये की गिरावट में आप ऐड करते चले जाओ, जी नहीं।
अगर 140 185 के बीच में जाता है और अगर आपको 100 शेयर खरीदने हैं तो आप 25 क्वांटिटी ऐड करो, उसके बाद हर 10% की गिरावट पर आप 25-25 क्वांटिटी ऐड करते चले जाओ लॉन्ग टर्म के लिए। कंपनी अच्छा डिविडेंड पे कर रही है और डेफिनेटली रेलवे में अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है। इंडिया में भी गवर्नमेंट बहुत सारा पैसा स्पेंड करने वाली है रेलवे के ऊपर, और जो सेंट्रल प्रोजेक्ट है वो तो है ही, इसके अलावा मेट्रो के भी भाई मतलब कई सारे प्रोजेक्ट भी अनाउंस हो रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में ही इनको एक मेट्रो प्रोजेक्ट भी मिला है, आगे भी मिलते रहेंगे। IRCON को लेकर बात अगर करें तो IRCON में भी आज बहुत बड़ी गिरावट देखी पिछले एक महीने में। अगर हम देखें तो IRCON का जो शेयर है ये भी एक सौ साठ रुपये से गिरकर नीचे आया है। यहाँ पर एक सौ पैंतीस रुपये से तेज़ी आई थी, लेकिन अब वापस वहीं पे जाने की कोशिश कर रहा है। और जहाँ तक बात करें पिछले एक साल में तो IRCON में भी अच्छा खासा जो रिटर्न है वो बना कर दिया है। पिछले एक साल में यहाँ पर ढाई सौ परसेंट का ग्रोथ ज़रूर देखने को मिला है और आगे भी डेफिनेटली चार्ट मुझे इसका पॉजिटिव लग रहा है, कुछ ख़राब नहीं है। बस यही है कि गवर्नमेंट ने हाल फिलहाल में यहाँ पर बिकवाली करी हुई है, तो मुझे लगता है कि IRCON का जो लेवल मुझे अच्छा लगता है यहाँ से वो एक सौ दस रुपये के आसपास का लगता है, वहाँ से बाय ऑन डिप्स की जो शुरुआत है वो करी जा सकती है। और देखो जो भी है वो टेम्पररी है, रेलवे में मैं मान के चलाऊँ कि तेज़ी आएगी, लेकिन ऑलरेडी बहुत बड़ी तेज़ी हम पास्ट में देख चुके हैं, तो ये करेक्शन जो था वो एक्सपेक्टेड था और आज की खबर ने शायद थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ पर दे दिया, लेकिन डेफिनेटली अभी थोड़े से और करेक्शन एक्सपेक्टेड ज़रूर है, लेकिन एक अच्छे लेवल्स भी है जो, जो मैंने आपको बताया है, वहाँ पर आपकी नज़र होनी चाहिए, मौके जो है वो वहाँ पर बन सकते हैं। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक एक जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आप चेक कर सकते हो यहाँ पर, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। इनके पोर्टफोलियो में आपको ज़्यादातर स्मॉल कैप और मिड कैप शेयर देखने को मिलेंगे और बड़े गेम्स यही लोग खेलते भी हैं बाजार में। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Indian railway finance corporation, Rail Vikas Nigam और IRCON, इन तीनों में से कौन सी कंपनी आपको पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। Thank you.